Daily Bulletin is presented by Manu Multi-Speciality Hospital, KBN University, Shaheen Group of Institutions, and by Abdul Karim Muchale and Sons Cloth Merchants. Powered by Big Neuropsychiatry Hospital and De-Addiction Center, opposite Government TTI, Dargah Road, STBT. शुरुआत करते हैं DAILY BULLETIN की। सबसे पहले बात करते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ की, जहां पर हम बात करते हैं कि प्रिंसेस ऑफ वेल्स जो हैं वो कैंसर का ट्रीटमेंट अंडरगो कर रही हैं। जी हाँ, वो पिछले कई महीनों से जो है वो इससे जूझ रही हैं। अर्ली स्टेजेस थे उनके ट्रीटमेंट के, जब भी उन्हें कैंसर डायग्नोस किया गया तो उन्होंने कहा कि ये बहुत ही टफ कपल ऑफ मंथ्स हैं और उन्होंने पॉजिटिव मैसेज दिया है कि मैं जो है दिन ब दिन स्ट्रॉन्गर होती जा रही हूँ। उन्होंने कैंसर के डिटेल्स, किस टाइप का कैंसर उन्होंने उसके बारे में नहीं बताया, लेकिन कहा कि आने वाले वक्त में प्रिंसेस जो है फुल्ली रिकवर हो जाएंगी। ये स्टेटमेंट आया है उनका। और उन्होंने कहा कि एब्डोमिनल सर्जरी भी उनकी हाल ही में हुई थी और वहाँ पर कोई कैंसर नहीं है, लेकिन जब कैंसर पता चला तो जो है कैंसर का ट्रीटमेंट वहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। देखिए, प्रिंसेस हैं वो वेल्स की, इतनी बड़ी शख्सियत है, लेकिन देखिए क्या बोझ उन पर लगा है, कैंसर जैसी बीमारी उन पर लगी है। देखिए, हम उम्मीद ये करते हैं चाहे वो गरीब रहो चाहे अमीर रहो, कैंसर जैसी बीमारी से हम सब जो है बचना चाहिए और उम्मीद करते हैं कि सबको अच्छी सेहत मिले। दूसरी अहम बात रशिया से वो ला रहे हैं कि LGBT जो आता है, लेस्बियन गे जो BT जो आते हैं, वो मूवमेंट जो आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है देश भर में, दुनिया भर में, इनको राइट्स की जो बात करें, इस पर रशिया ने टोटली कट डाउन कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर LGBT का कोई ग्रुप होता है, कोई मूवमेंट होता है, तो वो एक्सट्रीमिस्ट और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में उन्हें डाला जाएगा। ये रशिया की सुप्रीम कोर्ट ने इन्फॉर्म कर दिया है, सभी LGBT activist को एक्सट्रीमिस्ट के तौर पर बताया गया है। जो गे एंड ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के रहते हैं उनके अरेस्ट भी होंगे और प्रोसिक्यूशन भी होगा। इस तरह की बात बताते हुए उन्होंने ये बात बताई है। और कई सारे लोगों के बैंक अकाउंट्स भी फ्रीज कर दिए गए हैं, करीब 14,000 लोगों के। इंडिया की बात अगर हम करें तो अरविंद केजरीवाल के अरेस्ट पर बड़ा सवाल उठाया जा रहा है। दिल्ली कोर्ट ने रिमांड किया अरविंद केजरीवाल को ईडी के हवाले 28 मार्च तक। एक्साइज पॉलिसी केस पर यह बात चल रही है। देखिए, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर पर जो है इतना बड़ा आरोप लगाया जा रहा है। आप सब जानते हैं अरविंद केजरीवाल के किस टाइप के जो है वो शख्स हैं, लेकिन जिस तरह से ये जो टूल्स को इस्तेमाल कर रहे हैं एक पर्टिकुलर पार्टी जो पावर में है, ये कहीं ना कहीं अपोजिशन ये कह रहा है कि इन्हें जो है बांधा जा रहा है, कहीं ना कहीं जो है गैर मामूली जो है इन्वॉल्व किया जा रहा है, जिसकी वजह से कि कोई भी सवाल ना कर सके। अल मिसबा टूर्स एंड ट्रैवल्स ला रहे हैं शव्वाल उमरा डिलक्स पैकेजेस। यहाँ पर डिपार्चर है 16 अप्रैल और रिटर्न है 30 अप्रैल। ताज अल रखी मक्का होटल, मदीना होटल है अरकान अल मासी और इसका प्राइस आ रहा है 95,000। कॉल करें स्क्रीन पर आए नंबर पर।
उसके बाद कर्नाटक से डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन आपको लाता हूँ। कर्नाटक में जो मैं आपको बता रहा था ना, जो बोर्ड एग्जाम के बारे में जा रहा हूँ, फिर से वापस आ चुका है, तो कंफ्यूज मत होइए। KSEAB ने डेटा शीट रिलीज़ कर दी है। 5th, 8th, 9th के बोर्ड एग्जाम्स होने वाले हैं 25 मार्च, यानी 2 दिन बचे हैं। 25 मार्च से बोर्ड एग्जाम्स आप लोगों के होने वाले हैं। 8.9 लाख स्टूडेंट्स जो है SSLC का एग्जाम जो है अटेंड करने वाले हैं। बाकी के जो बच्चे हैं वो स्टेट के गवर्नमेंट जो है कंडक्ट करने वाली है बोर्ड एग्जाम्स 5th, 8th और 9th को अंडर स्टेट सिलेबस। ये ऑर्डर हाल ही में हाई कोर्ट से आ गया है। आपको बताते हैं कि senior BJP leader KS Eshwarappa, जिनके बेटे को टिकट नहीं मिली थी हावेरी गदग लोकसभा की, वो इंडिपेंडेंटली इलेक्शन लड़ने वाले हैं। उन्होंने कहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी यहाँ पर आएंगे तो भी उनका माइंड नहीं बदलेगा। ईश्वरप्पा जो है पब्लिक गैदरिंग शिमोगा में कर रहे थे, जहाँ पर एक फीमेल सपोर्टर ने क्वेश्चन सवाल किया कि अगर PM Modi आकर उनके घर पर मिले, उनसे बात करे, तो क्या वो इंडिपेंडेंट इलेक्शन का काम छोड़ देंगे? तो उन्होंने कहा कि ये जो सपोर्टर्स हैं, मुझे उम्मीद है कि अगर मोदी जी भी यहाँ पर अटेम्प्ट करेंगे, मैं उनको एंटरटेन नहीं करूँगा, मैं अपने सपोर्टर्स को डिसरिस्पेक्ट नहीं करूँगा, मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि हमारा इलेक्शन हम जीतेंगे, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट। इस तरह की बात बताई है। उन्होंने कहा कि मैंने 40 साल पार्टी को दिए हैं फेथफुली। CT Ravi, Sadanand Gowda, Nalin Kumar Kateel, Pratap Sinha सब जो है मेरे सपोर्ट में आए हैं, लेकिन ये बात टोटली अनफेयर है। इस तरह की बात उन्होंने कही। उसके IPL शुरू हो चुका है। IPL के चलते हुए आपको बता दें कि आज चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का मैच था। रॉयल चैलेंजर्स के हम बड़े फ़ैन हैं, हम टीम को सपोर्ट करते हैं, लेकिन CSK ने ये मैच जीता। बेंगलुरु की हालत बड़ी ख़राब थी, बहुत ज़्यादा विकेट उन्होंने खो दिए थे, लेकिन उसका अच्छा कमबैक हुआ। 173 स्कोर बहुत अच्छा था, लेकिन CSK कहीं ना कहीं एक अपर हैंड रही है और 6 विकेट से उन्होंने जीत हासिल की है। उसके बाद आपको बता दें लोकल gulbarga से न्यूज़ में आपको बता रहा हूं, जहां पर हम सबसे पहले बात करते हैं JDS के लीडर कृष्णा रेड्डी ने मीडिया से एड्रेस करते हुए बात कहा कि पानी की जो किल्लत हो रही है, gulbarga नॉर्थ और साउथ के MLAs को यहाँ पर काम करना चाहिए, ज़रूरी है। मीडिया से रिलेटेड उन्होंने क्या बात कही, पानी के रिलेटेड उन्होंने क्या बात कही, आइए सुनते हैं।
साउथ नॉर्थ के MLA साहब को मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि gulbarga के अवाम को पानी पिलाओ। पानी को लेके बहुत सारे लोग परेशान हैं। आज रमज़ान चल रहा है, आज मेरे मुसलमान भाइयों का आज एक रमज़ान है। आज रमज़ान जो ये दिन जो है पुण्य दिन है बोल के मैं बोलना चाहता हूँ। ये जो दिन है ये अल्लाह से हम जो भी दुआ करेंगे वो दुआ कबूल होता है।
उसके बाद सुबह में डॉक्टर उमेश यादव जो कि BJP के MP candidate हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अहम बातें उन्होंने की और उन्होंने कहा राधा कृष्णन जी को वो जानते हैं अच्छे तरीके से, वो जो एज ए कैंडिडेट हैं, उन्होंने कहा कि वो कॉन्फिडेंट हैं कि उमेश यादव कि वो जीत कराएंगे, BJP का लोग बेताब हैं। उन्होंने एक बात कही कि लोग BJP को बटन दबाने के लिए इंतज़ार में है कि कब डेट आएगी, कब BJP को जिताना है, कब मोदी जी को जिताना है। इस तरह की बात उमेश यादव ने की ही, आइए सुनते हैं।
मल्लिकार्जुन खड़गे जी भी रहने दो या राधा कृष्णा जी भी रहने दो या दूसरे लोग भी रहने दो, हम इलेक्शन के लिए तैयार है। इसको कोई हम ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देंगे। हम इलेक्शन सीरियसली करेंगे और हम 100% जीतेंगे, उससे हमको कोई मतलब नहीं है। गए चुनाव में हमारे मीडिया वाले का कैमरा फोड़कर मेरे सामने अटैक किए थे, तो वो हमको थोड़ा फियर लगता है।
Al Sharif U College, Boys and Girls, Sharia Towers, MSK Mill Road, Gulbarga Girls College, opposite Makkah Masjid, Basaveshwar Colony, Al Sharif U College Girls, opposite Karnataka Ice Factory, Muslim Chowk, Al Sharif BSc Degree College Girls, Yadula Colony,
Al Sharif Public School powered by LED, Old Jevargi Road.
उसके बाद मेरे करीबी फ्रेंड हैं, उन्होंने अल खुबूर चारकोल शवरमा स्टार्ट किया है। हुसैन अला मस्जिद है महबूब नगर के पास, वहीं उसके बिल्कुल करीब में जो है चारकोल शवरमा जो बहुत ही नेचुरल होता है, चारकोल पे बनता है, यानी बारबेक्यू टाइप शवरमा रहता है। तो ज़रूर जो है आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि एक बार जाकर वहाँ पर ट्राई ज़रूर करिएगा।
आखिर में हम बात करने वाले हैं आज के थॉट ऑफ the day की। थॉट ऑफ the day को स्पॉन्सर्ड किया है मनियार इंटीरियर मॉल में। जहां मनियार इंटीरियर मॉल अब जो एक नई लोकेशन पर आ चुका है स्टेशन रोड पर, जहां पर आपको सभी आपकी इंटीरियर की जरूरत पूरी होते हैं।
आज का थॉट ऑफ the day है, doing the best at this moment puts you in the best place for the next moment. अगर आज अपना बेस्ट आप देंगे तो आपके आने वाले नेक्स्ट मोमेंट के लिए बहुत ही बेटर होगा। यानी कि आज अगर आप मेहनत करते हैं, अगर आप कोई कोशिश करते हैं, तो उसका फल आपको आने वाले काम में ज़रूर मिलेगा। Health tips are brought you by Al Miswa Tours and Travels. ला रहे हैं शव्वाल उमरा डिलक्स पैकेजेस, जहां पर डिपार्चर है 16 अप्रैल और रिटर्न है 30 अप्रैल। ताज अल रखी मक्का होटल, मदीना होटल है अरकान अल मासी और इसका प्राइस आ रहा है 95,000। कॉल करें स्क्रीन पर आए नंबर पर। उसके बाद हम बात करते हैं पाइनएप्पल जूस के जो बेनिफिट ज़्यादा क्या है। देखिए, आदमियों के लिए, शादीशुदा आदमियों के लिए बहुत अच्छा है, सर्दी ज़ुकाम के लिए काफ़ी अच्छा है, टेंडन इंजरीज के लिए और प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए काफ़ी अच्छा है, वुंड हीलिंग काफ़ी अच्छी होती है इसकी, आंख भी अच्छे होते हैं, स्किन भी काफ़ी इंप्रूव होता है। मुझे पर्सनली पाइनएप्पल जो है मुझे बहुत पसंद है, लेकिन मैं जब भी खाता हूँ पाइनएप्पल तो पता नहीं क्या होता है, मेरे सीने में जो है एकदम जो है बलगम सा जमा हो जाता है, मुझे खांसी शुरू होती है। तो शायद ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, थोड़ा बहुत खा लेना चाहिए। I think that will be good. Comment section is presented by Beg Neuropsychiatry Hospital and De-Addiction Center. Dr. Abdul Rafi Muqtadir Beg, MBBS, MD, Psychiatry, Consultant, Neuropsychiatrist. Opposite Government TTI, Dargah Road, STBT. 24/7 Emergency Psychiatry Services. उसके बाद सीधे ड्रॉप इन होते हैं हमारे कमेंट सेक्शन में। सबसे पहले कमेंट आया है बोलोटेक का, लिखा क्या करूँ मैं नमाज़ पढ़ने के बाद मोबाइल लेता हूँ, आपका आपका ही फर्स्ट नोटिफिकेशन आ जाता है यूट्यूब पर। ओके, thank you बोलो टेक। हुमैरा नूरी लिखे अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद गाजुद्दीन इलेक्शन पहले बड़े लीडर अरेस्ट हो रहे हैं। यूज़र ने अस्सलाम वालेकुम लिखा। फिफ्थ का बोर्ड एग्जाम कब स्टार्ट? 25 से स्टार्ट हो रहा है। मुजम्मिल हुसैनी और कई सारे लोगों ने सलाम लिखा। आप सबको वालेकुम सलाम। बैंक कॉलिंग रोड बहुत ख़राब है, एक साल से हो गई है, अब तक ठीक नहीं हो, लिख रहे हैं मोहम्मद अख्तर। छोटे बच्चों को बाइक स्कूटी चला रहे हैं बिलो एज, उन पर स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। बिल्कुल सही कहा आपने। साइंस CBSE, मैं भी इस बारे में बोल रहा हूँ, अंडर एज को तो बहुत बड़ा क्राइम है और यहाँ पर रोका भी जा रहा है। अगर आपके पास ऐसा कोई तस्वीरें हैं तो ज़रूर शेयर करिएगा, उन लोगों को पब्लिक करते हैं ताकि उनके पेरेंट्स को भी ये बात का एहसास हो जाए। All over India Congress win लिख रहे हैं इंडियन किंग। अमान गैम लिखे गृह लक्ष्मी के पैसे नहीं आए। गृह लक्ष्मी के पैसों के बारे में तो उतना हमारा करेक्ट फॉलोअप जो है उतना नहीं चल रहा जितना इनिशियली चल रहा था, क्योंकि बहुत बड़ी स्कीम है ये और रेगुलर्स की अपडेट करना बड़ा मुश्किल है। तो मैं समझता हूँ कि आप अपने नज़दीकी सेंटर पर जाएँ और वहाँ पर केंद्र सेंटर पर जाकर इंक्वायरी करें। शेख मुफी लिख रहे हैं कि भाई मैं बिदर डिस्ट्रिक्ट में हूँ, एक कास्ट के कैंडिडेट हैं बीजेपी और कांग्रेस में, यहाँ पर MIM candidate डालना चाहिए, SC ST को टिकट देना चाहिए, इंशाअल्लाह ज़रूर कामयाबी मिलेगी। वोट 4 लाख हैं और दलित ST मिलकर 4 लाख हैं, दो समझकर काम करेंगे तो MIM कामयाब हो सकती है, लिख रहे हैं शेख मुफीद। वसीम अहमद ने कमेंट लिखा है। देखिए उस तरह से हम किसी के बारे में नहीं बोलना चाहिए, कोई भी रिलीजन के बारे में नहीं बोलना चाहिए, इसलिए मैं आपका कमेंट भी नहीं पढ़ूंगा। मोहम्मद यहाँ लिखे ताहिर रमज़ान का दूसरा जुम्मा मुबारक, आपको भी बहुत मुबारक, टीम को भी मुबारक। हबीब 786 लिख रहे हैं कि gulbarga से कांग्रेस कैंडिडेट डिक्लेयर किए हैं, उनका बहुत ही कम लोग जनता है, मुश्किल है, क्या बोलता ताहिर पे लिख रहे हैं, ऐसे आदमी को टिकट देना चाहिए। दो चीज़ें मैं इसको दो तरह से देखना चाह रहा हूँ। देखिए ऑब्वियस बात है कि आदमी फैमिलियर नहीं है पब्लिक से, लेकिन आज नहीं कल कोई ना कोई एक पॉलिटिशियन तो डेब्यू तो करेगा ही ना, चाहे वो कमरुल इस्लाम साहब रहने दो, चाहे वो खरगे साहब रहने दो, चाहे वो नरेंद्र मोदी जी रहने दो, कोई भी बड़ा लीडर हो उसका पहली बार तो कहीं ना कहीं स्टार्ट होना पड़ेगा ना। शायद राधा कृष्णा का भी पहली बार अब स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि वो पिछले 20 साल 40 साल से खरगे साहब के साथ जो है हाथ हमें हाथ रखकर वो चले हैं, पीछे रहे हैं, तो उन्हें पॉलिटिकल नॉलेज तो है। अब लोगों के साथ फैमिलियरिटी कितना वो बनाते हैं और सिटिंग बीजेपी कैंडिडेट को हराना ये बहुत ही बड़ी बात है। लेकिन वेव जो चल रही है कर्नाटक में, कहीं ना कहीं कांग्रेस को एक एडवांटेज उन्हें मिलता है, कांग्रेस का उन पर जो सरमाया है कहीं ना कहीं उनके लिए एडवांटेज है, तो बहुत ही क्लोज फाइट मैं मानता हूँ। Daily Bulletin is presented by Manu Multi-Speciality Hospital, KBN University, Shaheen Group of Institutions, and by Abdul Karim Muchale and Sons Cloth Merchants. Powered by Big Neuropsychiatry Hospital and De-Addiction Center, opposite Government TTI, Dargah Road, STBT.